दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं India की number one SMS reminder app Mee Khata के बारे में। mee khata app उन सभी बिजनेस के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है जो मनी लेंडिंग का काम करते हैं, या फिर ऐसे बिजनेस के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है जिन्हें अपने Customer को daily, weekly, monthly, quarterly, half yearly या फिर ईयरली sms reminder भेजना होता है। mee khata app की मदद से आप अपने बिजनेस को बड़ी आसानी से मैनेज कर सकते हैं और पेमेंट का जो कलेक्शन है वो भी फास्ट कर सकते हैं। mee khata app के लिए मैंने एक बेसिक ट्यूटोरियल वीडियो बनाया है, अगर आप उस वीडियो को देखना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक आपको आई बटन में और इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, तो आप वहां से जाके उस वीडियो को देख सकते हैं। बाकी आज की इस वीडियो में आप सभी को बताने वाला हूं mee khata app के कुछ एडवांस फीचर के बारे में जो आपके बिजनेस के लिए बहुत ही ज़्यादा फायदेमंद साबित होंगे। दोस्तों, mee khata app की मदद से आप अपना emi schedule कर सकते हैं और जब भी आपकी ईएमआई ड्यू होगी आपके Customer को automatic sms reminder चला जाएगा और आपका Customer बड़ी आसानी से आपको पेमेंट कर सकता है। दोस्तों, mee khata app की मदद से आप अपने सभी Customer के सभी तरह के documents को upload कर सकते हैं और उसे बड़ी आसानी से access कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपके पास Customer की संख्या ज़्यादा है और आप अपने staff में अलग-अलग काम बांटना चाहते हैं तो mee khata app की मदद से आप इस काम को बड़ी आसानी से कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों, अगर आपको Bulk में transaction करनी है, Bulk में customer Add करने हैं, Bulk में Accounts को delete करना है तो mee khata app का websversion भी आपको मिल जाता है, जिसे आप अपने pc या laptop में बड़ी आसानी से access कर सकते हैं और यहां पर आप Bulk में transaction कर सकते हैं। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए देख लेते हैं mee khata app हमारे लिए किस तरह बेनिफिशियल है। दोस्तों, आपको यहाँ पर एक रिकरिंग का ऑप्शन मिल जाता है, तो ये ऑप्शन उन सभी लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है जो मनी लेंडिंग का काम करते हैं, जो लोग लोन प्रोवाइड करते हैं, या फिर उन लोगों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेनिफिशियल है जिन्हें अपने Customer से weekly, monthly, quarterly, half yearly या फिर ईयरली ईएमआई का कलेक्शन करना होता है। तो इस ऑप्शन की मदद से आप अपना emi schedule कर सकते हैं और अपने सभी Customer को ईएमआई कलेक्शन का ऑटोमेटिक रिमाइंडर सेंड कर सकते हैं। तो इस ऑप्शन का यूज़ करने के लिए आपको सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर एक प्लस का आइकन देखने को मिल जाता है, इस पर हम क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन मिलते हैं, वीकली, मंथली, अदर का। तो अगर आप अपने Customer को वीकली sms reminder भेजना चाहते हैं तो आप यहाँ वीकली पर क्लिक करेंगे। अगर आप मंथली sms reminder भेजना चाहते हैं तो आप यहाँ मंथली पर क्लिक करेंगे।
अगर आप क्वार्टरली, हाफ ईयरली या फिर ईयरली ईएमआई कलेक्शन का एसएमएस रिमाइंडर भेजना चाहते हैं तो आप यहाँ अदर पर क्लिक करेंगे। अदर पर क्लिक करेंगे, इसके बाद आप यहाँ फ्रीक्वेंसी में आएंगे तो आपको यहाँ पर क्वार्टरली लिखा हुआ मिल जाएगा। तो हमें सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर क्वार्टरली, हाफ ईयरली और ईयरली का ऑप्शन मिल जाता है। तो जिस भी हिसाब से आप यहाँ पर एसएमएस रिमाइंडर भेजना चाहते हैं आप यहाँ से वो पीरियड चूज़ कर सकते हैं। तो ज़्यादातर जो ईएमआई का कलेक्शन होता है वो मंथली बेसिस पर होता है, तो हम यहाँ मंथली पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर ईएमआई अमाउंट मेंशन करना है, जैसे कि मैं यहाँ पर 8000 मेंशन कर देता हूँ। इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है स्टार्ट फ्रॉम का, तो कब से आप अपने Customer को एसएमएस रिमाइंडर भेजना चाहते हैं, कौन सी डेट से भेजना चाहते हैं, तो हमें सिंपली यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको उस डेट को चूज़ करना है जिस डेट से आप अपने Customer को एसएमएस रिमाइंडर भेजना चाहते हैं। तो जैसे कि हम 1 अक्टूबर से भेजना चाहते हैं तो हम यहाँ 1 अक्टूबर चूज़ करेंगे, ओके पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर 1 अक्टूबर 2020 लिखकर आ जाएगा। फ्रीक्वेंसी मंथली आ जाएगा, ये ऑटोमेटिक आएगा। इसके बाद यहाँ पर आपको लिखा हुआ मिल जाएगा नंबर ऑफ टर्म्स। इसका मतलब ये है कि कितने महीनों की ईएमआई है या फिर कितनी ईएमआई है। तो मान लीजिए हम 12 महीनों की ईएमआई बनाना चाहते हैं तो हम यहाँ पर प्लस वाले आइकन पर क्लिक करके यहाँ पर इसको इंक्रीज़ कर लेंगे। तो यहाँ पर ये 12 लिखकर आ चुका है। इसके बाद यहाँ पर एंड डेट ऑटोमेटिक आ जाएगी 1 सितंबर 2021। तो हमारे Customer को ईएमआई कलेक्शन का automatic sms reminder 1 अक्टूबर 2020 से स्टार्ट होगा और पर मंथ हमारे Customer को एसएमएस रिमाइंडर जाता रहेगा और ये 1 सितंबर 2021 को ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर टाइम का ऑप्शन मिल जाता है। तो अगर आप किसी पर्टिकुलर टाइमिंग पर एसएमएस रिमाइंडर भेजना चाहते हैं तो आप यहाँ टाइम पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ से अपना टाइम चूज़ कर सकते हैं। जैसे कि मैं चाहता हूँ सुबह के 10 बजे मेरे Customer को एसएमएस रिमाइंडर जाए, तो यहाँ पर हम 10 पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हम यहाँ से 0 पर आ जाते हैं। इसके बाद ए एम पी एम मिल जाता है तो हम यहाँ ए एम पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हम यहाँ से ओके पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद यहाँ पर रिकरिंग टाइटल आपको मिल जाता है। मतलब ये कि ये जो ईएमआई का कलेक्शन आप करना चाहते हैं ये किस चीज़ की ईएमआई का कलेक्शन है, तो यहाँ पर आपको कोई भी टाइटल दे देना है। तो ये जो ईएमआई का कलेक्शन है ये लैपटॉप का है, तो हम यहाँ पर ईएमआई फॉर लैपटॉप लिख देंगे। इसके बाद हम यहाँ प्रीव्यू एंड सेव पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर ईएमआई का पूरा शेड्यूल आ जाएगा। यहाँ पर टोटल 12 ट्रांजैक्शन होंगी। यहाँ पर आपको टोटल अमाउंट दिखाई दे रहा है 96,000। यहाँ पर एसएमएस रिमाइंडर कब कब भेजा जाएगा उसकी पूरी डिटेल यहाँ पर दी गई है। जैसे कि हर महीने की 1 तारीख को एसएमएस रिमाइंडर जाएगा सुबह के 10 बजे और यहाँ पर अमाउंट 8000 मेंशन्ड है। इसके बाद हम यहाँ सेव पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर जो हमारा emi schedule है ये बन जाएगा।
इसके बाद दोस्तों अगर आप अपने Customer के किसी भी तरह के documents को upload करना चाहते हैं mee khata app में, तो आपको यहाँ पर एक फाइल्स का ऑप्शन मिल जाता है। आप इस ऑप्शन की मदद से अपने Customer का केवाईसी documents या फिर जीएसटी नंबर, पैन नंबर या उसकी फ़ोटो यहाँ पर upload कर सकते हैं और सभी तरह के documents को बड़ी आसानी से access कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर जयेश कुमार है, हमें इसके डॉक्यूमेंट यहाँ पर upload करने हैं, तो हम सिंपली यहाँ प्लस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाता है, टेक आ पिक्चर का और upload का। तो अगर आपके फ़ोन में डॉक्यूमेंट की कॉपी पड़ी हुई है तो आप यहाँ upload पर क्लिक करके सभी तरह के डॉक्यूमेंट को upload कर सकते हैं। लेकिन अगर आपके पास हार्ड कॉपी है और आप उसकी पिक्चर लेकर यहाँ पर documents को upload करना चाहते हैं तो आप यहाँ टेक आ पिक्चर पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ से हम कैमरा चूज़ कर लेते हैं। इसके बाद हमारे जितने भी documents हैं हम उन सभी की फ़ोटो यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से हम ओके पर क्लिक कर देंगे, तो यहाँ पर जो भी डॉक्यूमेंट होगा वो upload हो जाएगा। तो अभी ये डॉक्यूमेंट कुछ ही सेकंड्स में यहाँ पर upload हो जाएगा। इसके बाद दूसरा डॉक्यूमेंट upload करने के लिए आपको दोबारा प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है। इसके बाद हम यहाँ upload पर क्लिक करते हैं और जो हमारे सिस्टम में फाइलें पड़ी हुई हैं हम उनको यहाँ से upload कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप पीडीएफ फाइल, इमेज फाइल या किसी भी तरह की फ़ाइल को upload कर सकते हैं। जैसे कि मैं ये वाली इमेज ले लेता हूँ, नहीं तो ये वाली पीडीएफ फाइल ले लेते हैं हम। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं पीडीएफ फाइल जो है वो यहाँ पर upload हो चुकी है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने दो डॉक्यूमेंट upload कर दिए हैं। इसके बाद मान लीजिए आपको कुछ महीनों बाद या कुछ साल बाद किसी डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ती है तो आप यहाँ पर सिंपली Customer का अकाउंट ओपन करेंगे और फाइल में आएंगे तो यहाँ पर आपके Customer के सारे documents मिल जाएंगे। इसके बाद अगर आप किसी भी डॉक्यूमेंट को download करना चाहते हैं या किसी को शेयर करना चाहते हैं या किसी डॉक्यूमेंट को delete करना चाहते हैं तो आपको सिंपली डॉक्यूमेंट के सामने यहाँ थ्री डॉट मिल जाता है, आपको यहाँ पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर download, share और delete का ऑप्शन मिल जाता है, तो आप यहाँ से इन सभी ऑप्शन का यूज़ कर सकते हैं। जैसे कि अगर आपको download करना है तो आप यहाँ download पर क्लिक करेंगे। अगर आपको किसी को शेयर करना है तो आप यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करके यहाँ से शेयर कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हमने download कर लिया है ये डॉक्यूमेंट, तो ये आ चुका है। तो हम सिंपली यहाँ व्यू पर क्लिक करेंगे, यहाँ से एप्लीकेशन चूज़ करते हैं। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जो पीडीएफ फाइल हमने अभी upload की थी वो यहाँ पर download होके आ चुकी है। इसे हम देख सकते हैं, किसी को शेयर करना चाहें तो शेयर भी कर सकते हैं। इसके बाद अगर आपको किसी भी डॉक्यूमेंट को delete करना है तो आपको सिंपली यहाँ थ्री डॉट पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ delete पर क्लिक कर देना है, तो यहाँ पर जो डॉक्यूमेंट होगा वो delete हो जाएगा।
तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट upload करने का आपको यही बेनिफिट होगा कि आपको बार-बार अपने कंप्यूटर में फाइलों को ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, documents को ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ना ही आपको किसी भी तरह की हार्ड कॉपी चेक करने की ज़रूरत पड़ेगी। यहाँ पर आप सिंपली अपने Customer का अकाउंट ओपन करेंगे, फाइल्स में आएंगे, जितने भी डॉक्यूमेंट आपने upload किए होंगे उनकी लिस्ट आ जाएगी। आप download कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, delete करना चाहें तो delete भी कर सकते हैं। इसके बाद दोस्तों अगर आप किसी भी Customer को कॉल करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर एक कॉल का आइकन देखने को मिल जाता है। आप जैसे ही इस आइकन पर क्लिक करेंगे, कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे तो आपके Customer को कॉल लग जाएगा। इसके बाद आपको यहाँ पर Customer के नाम के सामने यहाँ पर एक थ्री डॉट मिल जाता है। आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको चार ऑप्शन मिल जाते हैं। पहला है Add टू कॉन्टैक्ट का। तो अगर आप अपने किसी भी Customer को अपने कॉन्टैक्ट में सेव करना चाहते हैं तो आप यहाँ Add टू कॉन्टैक्ट का यूज़ कर सकते हैं। अगर आप किसी भी Customer को delete करना चाहते हैं तो आप यहाँ delete customer पर क्लिक करेंगे। लेकिन अगर आपका किसी भी तरह का हिसाब किताब बाकी है तो आपको यहाँ पर Accounts Settle करना होगा, तभी आप अपने Customer को delete कर सकते हैं। इसके बाद अगला ऑप्शन है यहाँ पर शो एसएमएस लॉग का। तो इस ऑप्शन की मदद से आप ये पता लगा सकते हैं कि हमारे इस Customer को कितनी बार और कब कब sms reminder भेजा गया है। तो हम इस पर क्लिक करते हैं तो यहाँ पर आप लोग देखना अभी जितना भी sms reminder भेजा गया होगा इस Customer को उनकी लिस्ट यहाँ पर आ जाएगी। ओके, यहाँ पर आपको डेट मिल जाएगी, टाइमिंग मिल जाएगा और क्या मैसेज भेजा गया है ये भी यहाँ से मिल जाएगा। हम यहाँ बैक पर क्लिक करके बाहर आएंगे, थ्री डॉट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद अगला ऑप्शन है यहाँ पर रिपोर्ट्स का। तो आप इस ऑप्शन की मदद से रिपोर्ट्स को जनरेट कर सकते हैं। बाकी दोस्तों अगर आपको यहाँ पर रिपोर्ट download करनी है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप अपना पीरियड सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर download रिपोर्ट पर क्लिक कर देंगे तो जो आपकी रिपोर्ट है वो यहाँ पर download हो जाएगी। व्यू पर क्लिक करेंगे, यहाँ से हम एप्लीकेशन चूज़ करते हैं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये अकाउंट स्टेटमेंट आ चुकी है। यहाँ पर इस साइड my live support लिखा हुआ है, एड्रेस लिखा हुआ है, यहाँ पर अकाउंट स्टेटमेंट लिखा हुआ है, पीरियड दिया गया है, टोटल बैलेंस कितना है, Cash In कितना हुआ, Cash Out कितना हुआ, वो सारी डिटेल यहाँ पर आपको मिल जाएगी। यहाँ पर खाता नेम आपको मिल जाएगा, ट्रांजैक्शन डेट मिल जाएगी। अगर आपने किसी भी तरह का नोट लिखा होगा तो वो आपको कमेंट में शो होगा। अमाउंट कितना था उसकी डिटेल आपको यहाँ पर मिल जाएगी। तो कुछ इस तरह की ये अकाउंट स्टेटमेंट जनरेट होके आती है। इसके बाद हम यहाँ बैक पर क्लिक करके बाहर आ जाएंगे, दोबारा बैक पर क्लिक करेंगे और बाहर आ जाएंगे।
इसके बाद दोस्तों अगर आप आएंगे ट्रांजैक्शन में तो यहाँ पर आपको चार काम के ऑप्शन मिल जाते हैं, settle, send SMS, WhatsApp, SMS on का। तो अगर आपको यहाँ पर Accounts Settle करना है, जैसे कि जयेश कुमार को हमें अड़तीस हज़ार रुपये देने हैं, अगर हम अड़तीस हज़ार रुपये जयेश कुमार को दे रहे हैं तो हम यहाँ सेटल पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर अड़तीस हज़ार ऑटोमेटिक आ जाएगा। यहाँ से आप ट्रांजैक्शन डेट चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद हम सिंपली यहाँ सेव पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर जो हमारा अकाउंट है ये सेटल हो जाएगा और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं जयेश कुमार और नीचे बैलेंस दिखा रहा है जीरो। तो दोस्तों यहाँ पर जयेश कुमार का अकाउंट जीरो हो चुका है, इसलिए हम यहाँ पर किसी दूसरे Customer का अकाउंट ओपन करते हैं। तो हम यहाँ बैक पर क्लिक करके बाहर आ जाएंगे। इसके बाद हम यहाँ पर अजय शर्मा का अकाउंट ओपन करते हैं, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद अगला ऑप्शन यहाँ पर है सेंड एसएमएस का। तो अगर आप अपने किसी भी Customer को मैनुअली sms reminder भेजना चाहते हैं तो आप यहाँ सेंड एसएमएस पर क्लिक करेंगे तो आपके Customer को sms reminder चला जाएगा। तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं ये मैसेज आ चुका है, इसका मतलब ये है कि Customer को मैसेज चला गया है। इसके बाद अगर आप व्हाट्सएप पे sms reminder भेजना चाहते हैं तो आपको सिंपली व्हाट्सएप पर क्लिक करना है। इसके बाद हम व्हाट्सएप चूज़ करेंगे। इसके बाद यहाँ पर जो भी हमारा कॉन्टैक्ट होगा वो ऑटोमेटिक सिलेक्ट हो जाएगा। यहाँ पर हमें मैनुअली कॉन्टैक्ट सिलेक्ट करने की ज़रूरत नहीं है, हमें सिंपली यहाँ सेंड पर क्लिक कर देना है, सेंड के आइकन पर। तो जो हमारा Customer होगा उसको व्हाट्सएप पर sms reminder चला जाएगा। इसके बाद यहाँ पर फोर्थ ऑप्शन है एसएमएस ऑन का। तो अगर आप इसे ऑफ करना चाहते हैं, मतलब ये कि हम किसी भी तरह की ट्रांजैक्शन करें हमारे Customer को किसी भी तरह का एसएमएस ना जाए, तो आप यहाँ से एसएमएस को ऑफ कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप यहाँ पर किसी भी तरह की ट्रांजैक्शन करेंगे तो आपके Customer को किसी भी तरह का मैसेज नहीं जाएगा। तो जैसा कि आपने देखा अभी मैंने यहाँ पर इक्कीस हज़ार की एंट्री की है, लेकिन अभी तक मुझे किसी भी तरह का एसएमएस नहीं आया है। तो यहाँ पर आप कुछ इस तरह से एसएमएस को ऑफ कर सकते हैं। अगर ऑन करना है तो आप दोबारा इस पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एसएमएस ऑन हो चुका है। इसके बाद अगर मैं यहाँ पर किसी भी तरह की ट्रांजैक्शन करूँगा तो मेरे Customer को ऑटोमेटिक मैसेज चला जाएगा। अभी आप लोग देखना यहाँ पर मैसेज कुछ ही सेकंड्स में आ जाता है। तो यहाँ पर ये मैसेज आ चुका है। इसके बाद दोस्तों अगर आप किसी भी ट्रांजैक्शन को डिलीट करना चाहते हैं तो आपको सिंपली ट्रांजैक्शन पर क्लिक करना है जिसे आप डिलीट करना चाहते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर डिलीट का ऑप्शन मिल जाता है। आप जैसे इस पर क्लिक करेंगे, डिलीट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो ट्रांजैक्शन होगी वो डिलीट हो जाएगी। मैं एक बार और करके दिखाता हूँ। जैसे कि इस ट्रांजैक्शन को हम डिलीट करना चाहते हैं बारह हज़ार की, तो इस पर हमने क्लिक किया। इसके बाद हम डिलीट पर क्लिक करेंगे, डिलीट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ से जो बारह हज़ार की ट्रांजैक्शन थी वो डिलीट हो चुकी है।
और यहाँ पर जो हमारा बैलेंस है वो भी कम हो चुका है। दोस्तों, जब भी हमें अपने किसी Customer को Add करना होता है तो हम इस कॉन्टैक्ट के आइकन पर क्लिक करते हैं। यहाँ पर हम अपने Customer का नाम मेंशन करते हैं, यहाँ पर मोबाइल नंबर मेंशन करते हैं और हमारा जो Customer है वो ऐड हो जाता है। लेकिन यहाँ पर कुछ डिटेल मिसिंग है, जैसे कि अगर हमें अपने Customer का पूरा address, GST number, PAN number या फिर लोन नंबर मेंशन करना हो तो उसे हम कहाँ से मेंशन करेंगे। तो चलिए मैं आपको करके दिखा देता हूँ। तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, कैंसिल पर क्लिक करके बाहर आ जाएंगे। इसके बाद हम यहाँ पर किसी भी एक Customer का जो अकाउंट है ओपन कर लेंगे। इसके बाद हम यहाँ Customer के नाम पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर एक पेन का आइकन देखने को मिल जाता है, तो हमें सिंपली इस आइकन पर क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पर Customer का नाम दिखाई दे रहा है, यहाँ पर मोबाइल नंबर आ जाएगा। इसके बाद अगर आपको यहाँ पर अपने Customer का ईमेल एड्रेस मेंशन करना है तो आप यहाँ पर अपने Customer का ईमेल एड्रेस मेंशन कर सकते हैं। अगर आपको अपने Customer की डेट ऑफ बर्थ ऐड करनी है तो आप यहाँ से अपने Customer की डेट ऑफ बर्थ भी ऐड कर सकते हैं। मैंने डेमो के लिए यहाँ पर ये ऐड कर लिया है। इसके बाद अगर आपको अपने Customer का एड्रेस मेंशन करना है तो आप यहाँ से एड्रेस भी मेंशन कर सकते हैं। आप यहाँ पर जो एड्रेस है इसे कस्टमाइज़ कर सकते हैं अपने हिसाब से। तो यहाँ पर जो एड्रेस आ रहा है मैं इसे ऐसा ही रहने देता हूँ। इसके बाद अगर आपको यहाँ पर लैंडमार्क ऐड करना है तो आप यहाँ पर लैंडमार्क दे सकते हैं। फिलहाल मैं इसे भी ब्लैंक छोड़ देता हूँ। हम यहाँ सिंपली सेव पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो एड्रेस है ये आ जाएगा। इसके बाद अगर आपको यहाँ पर जीएसटी नंबर, पैन नंबर या लोन नंबर की एक अलग से फील्ड बनानी हो, जैसे कि यहाँ पर एड्रेस की है, डेट ऑफ बर्थ की है, ईमेल एड्रेस की है, तो अगर आपको फील्ड बनानी है तो आप यहाँ ऐड मोर फील्ड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर फील्ड का नाम दे देना है, जैसे कि मैं यहाँ पर जीएसटी नंबर लिख देता हूँ। इसके बाद हम यहाँ सेव पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर एक और फील्ड ऐड हो जाएगी जीएसटी नंबर के नाम से। इसके बाद अगर हमें लोन नंबर की एक फील्ड बनानी है तो हम यहाँ ऐड मोर फील्ड पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर लोन नंबर मेंशन कर देंगे। इसके बाद हम यहाँ सेव पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आप लोग देखना जीएसटी नंबर और लोन नंबर की जो फील्ड है वो आ चुकी है। ठीक इसी तरह आप यहाँ पर और भी फील्ड ऐड कर सकते हैं। जीएसटी नंबर मेंशन करना है तो आप यहाँ पर जीएसटी नंबर मेंशन कर देना। मैं यहाँ पर रैंडमली कुछ भी लिख दे रहा हूँ, लेकिन आपको यहाँ पर करेक्ट जीएसटी नंबर और करेक्ट लोन नंबर मेंशन करना है। इसके बाद हम यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये जो फील्ड हैं ये आ जाएंगी। अगर हम यहाँ मोर डिटेल पर क्लिक करें तो यहाँ पर आप लोग देखना जीएसटी नंबर, लोन नंबर यहाँ पर आ चुका है, लेकिन इससे पहले यहाँ पर ये नहीं आ रहा था। अगर हम यहाँ बैक पर क्लिक करके बाहर आएँ, इसके बाद अगर हम किसी दूसरे Customer पर क्लिक करें, इसके बाद अगर हम दोबारा कस्टमर नेम पर क्लिक करें, पेंसिल के आइकन पर जाएं, तो यहाँ पर आप लोग देखना ये जयेश कुमार का अकाउंट हमने ओपन किया है।
तो यहाँ पर हम जयेश कुमार की डिटेल को मॉडिफाई कर रहे हैं तो यहाँ पर जयेश कुमार का नाम आ जाएगा। मोबाइल नंबर को चेंज करना चाहें तो चेंज कर सकते हैं। यहाँ पर आपको जयेश कुमार का email address, date of birth, address, GST number और लोन नंबर मेंशन करना है। अगर आपके पास ये सभी डिटेल हैं तो मेंशन करिए, नहीं तो आप ब्लैंक छोड़ सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ बैक पर क्लिक करके बाहर आ जाते हैं। इसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक काम का ऑप्शन मिलता है आपको। जैसे कि मान लीजिए आपको ये देखना है कि हमारी दिल्ली की कौन-कौन सी पार्टियाँ हैं या फिर मुंबई की कौन-कौन सी पार्टियाँ हैं या फिर कोलकाता की कौन-कौन सी पार्टियाँ हैं, तो आप यहाँ पर उन सभी पार्टियों के नाम के आगे एक टैग लगा सकते हैं, एक लेबल लगा सकते हैं। बाकी कुछ customer ऐसे होते हैं जो हमें कैश में पेमेंट करते हैं और कुछ customer ऐसे होते हैं जो हमें चेक से पेमेंट करते हैं, तो आप यहाँ पर सभी तरह के लेबल ऐड कर सकते हैं। जैसे कि ये जयेश कुमार है, ये हमारी दिल्ली की पार्टी है, तो हम यहाँ पर एक इसके लिए लेबल ऐड कर देंगे। हम यहाँ ऐड लेबल पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर लेबल का नाम देना है, जैसे कि मैं यहाँ पर दिल्ली लिख देता हूँ। इसके बाद आप यहाँ से किसी भी तरह का कलर चूज़ कर सकते हैं जो भी आपको पसंद हो। तो मैं इसे ग्रीन रहने देता हूँ। मैं यहाँ सेव पर क्लिक करूँगा तो यहाँ पर एक लेबल आ जाएगा। इसके बाद हम यहाँ दोबारा ऐड लेबल पर क्लिक करते हैं और बाकी के जितने हमारे लेबल हैं हम उन सभी को क्रिएट कर लेते हैं। तो सबसे पहले हम यहाँ पर मुंबई और कोलकाता का लेबल लगा लेते हैं। तो हम यहाँ ऐड लेबल पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर मुंबई टाइप करेंगे, कलर चूज़ करेंगे, सेव पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर मुंबई का लेबल आ गया। ठीक इसी तरह हम कोलकाता का भी लेबल यहाँ पर ऐड करेंगे तो हम यहाँ ऐड लेबल पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हम यहाँ कोलकाता लिखेंगे। इसके बाद यहाँ से हम कलर चूज़ करेंगे, सेव पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये तीन लेबल आ चुके हैं। इसके बाद मान लीजिए ये जो पार्टी है ये कैश की पार्टी है, तो हम यहाँ पर कैश और चेक के लिए भी लेबल बना सकते हैं। तो हमें सिंपली यहाँ ऐड लेबल पर क्लिक करना है। इसके बाद हम यहाँ पर चेक लिख देते हैं। इसके बाद हम यहाँ से कलर चूज़ करेंगे, सेव पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर ये चेक का लेबल आ गया। कैश का लेबल बना लेते हैं, यहाँ पर कैश लिखेंगे। इसके बाद हम यहाँ से किसी भी तरह का एक कलर चूज़ करेंगे, सेव पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर ये सारे लेबल क्रिएट हो चुके हैं। इसके बाद ये जो customer है जयेश कुमार, ये दिल्ली की पार्टी है और ये कैश में पेमेंट करती है, तो हम यहाँ दिल्ली पर टिक लगा देंगे और हम यहाँ कैश पर टिक लगा देंगे। इसके बाद हम यहाँ सेव पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं फ़ोन नंबर के नीचे दो लेबल और ऐड हो चुके हैं, दिल्ली और कैश। तो यहाँ पर जो हमने लेबल लगाया है ये जयेश कुमार के लिए लगाया है। अगर आपको किसी दूसरे customer के लिए लेबल लगाना है तो आप सिंपली यहाँ बैक पर क्लिक करके बाहर आ जाएंगे और यहाँ पर मान लीजिए अजय शर्मा है, हम इसके लिए लेबल लगा देते हैं। जैसे कि यहाँ पर दिल्ली कैश लिख कर आ रहा है, ठीक उसी तरह हम अजय शर्मा में भी लेबल लगाएंगे। तो हम यहाँ customer नेम पर टैप करेंगे। इसके बाद हम यहाँ दोबारा customer नेम पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर आपको ऐड लेबल का ऑप्शन मिल जाता है ईमेल आईडी के नीचे, तो हम सिंपली यहाँ ऐड लेबल पर क्लिक करेंगे।
इसके बाद मान लीजिए ये जो पार्टी है ये मुंबई की पार्टी है और ये हमें चेक से पेमेंट करती है, तो हम यहाँ मुंबई पर टिक लगाएंगे और हम यहाँ चेक पर टिक लगा देंगे। इसके बाद हम यहाँ सेव पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं मुंबई और चेक का दो लेबल यहाँ पर आ चुका है। ठीक इसी तरह मैं बैक पर क्लिक करके बाहर आ जाता हूँ और यहाँ पर जो बाकी के Customer हैं इन सभी के लिए हम लेबल ऐड कर लेते हैं। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ पर सभी Customer के लिए हमने लेबल ऐड कर दिया है। लेबल को हम टैग भी बोलते हैं। इसकी मदद से हम अपने सभी Customer को बड़ी आसानी से सॉर्ट कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मुझे ये देखना है कि हमारी दिल्ली की कौन सी पार्टियां हैं, तो इसके लिए हम यहाँ पर स्क्रॉल करके आगे बढ़ेंगे और यहाँ हम टैग पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद हम यहाँ दिल्ली पर टिक लगा देंगे और यहाँ से अप्लाई फिल्टर पर क्लिक कर देंगे तो दिल्ली की जितनी भी पार्टियां होंगी उन सभी की डिटेल हमारे सामने आ जाएगी। यहाँ पर तीन पार्टियां दिल्ली की हैं और ये हमें कैश में पेमेंट करती हैं। तो कुछ इस तरह से आप अपने Customer को फ़िल्टर कर सकते हैं। इसके बाद मान लीजिए हमें ये देखना है कि हमारी मुंबई की कौन-कौन सी पार्टियां हैं, तो हम यहाँ टैग पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हम यहाँ मुंबई पर टिक लगाएंगे, अप्लाई फिल्टर पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमारे जितने भी Customer मुंबई से होंगे उन सभी की लिस्ट यहाँ पर आ जाएगी। इसके बाद मान लीजिए हमें ये देखना है कि ऐसी कौन सी पार्टियां हैं जो दिल्ली और कोलकाता से बिलोंग करती हैं, तो इसके लिए हम यहाँ टैग पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ मुंबई पर टिक लगा हुआ है तो हम इस पर क्लिक करके टिक हटा देंगे। इसके बाद हम यहाँ दिल्ली के आगे जो बॉक्स है इस पर क्लिक करेंगे तो ये टिक लग जाएगा। कोलकाता पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर भी टिक लग जाएगा। इसके बाद हम यहाँ अप्लाई फिल्टर पर क्लिक कर देंगे तो हमारी दिल्ली और कोलकाता की जितनी भी पार्टियां होंगी उन सभी की लिस्ट यहाँ पर आ जाएगी और ये किस तरह से पेमेंट हमें करती हैं उनका भी टैग आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। जैसे कि कैश में करती हैं सभी पार्टियां तो कैश लिख कर आ गया है। अगर कोई पार्टी चेक से करती होगी तो वहाँ पर चेक लिख कर आ जाएगा। तो अगर आप यहाँ पर लेबल का यूज़ करते हैं तो आप अपनी सभी पार्टियों को बड़ी आसानी से फ़िल्टर कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ स्क्रॉल करके आगे आएंगे और यहाँ ऑल पर क्लिक कर देंगे तो हमारे जितने भी Customer होंगे उन सभी की डिटेल यहाँ पर आ जाएगी। दोस्तों अगर आप अपनी किसी भी तरह की फील्ड को क्रिएट करना चाहते हैं या डिलीट करना चाहते हैं या फिर किसी लेबल को क्रिएट करना चाहते हैं या डिलीट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको जाना है बिजनेस में। यहाँ पर हम क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है ऐड कस्टम फील्ड का, तो आप यहाँ से अपनी फील्ड को रिमूव कर सकते हैं, नई फील्ड को ऐड कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हमने जो दो फील्ड एक्स्ट्रा क्रिएट की थी, जीएसटी नंबर की, लोन नंबर की, वो यहाँ पर आ रही हैं। अगर आपको इसे मॉडिफाई करना है तो आपको सिंपली इस पेन के आइकन पर क्लिक करना है। इसके बाद आप यहाँ से इसे मॉडिफाई कर सकते हैं। बाकी अगर आपको फील्ड को डिलीट करना है तो आप यहाँ डिलीट के आइकन पर क्लिक करके इसे डिलीट कर सकते हैं। मॉडिफाई करना है तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद जो भी नाम देना चाहें आप यहाँ पर नाम दे सकते हैं और सेव पर क्लिक कर देंगे तो ये जो फील्ड होगी ये मॉडिफाई हो जाएगी, जैसा कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। नई फील्ड क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ प्लस के आइकन पर क्लिक करना है, यहाँ पर फील्ड का नाम देना है जो भी आप नई फील्ड क्रिएट करना चाहते हैं। इसके बाद यहाँ सेव पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर एक नई फील्ड क्रिएट हो जाएगी। ठीक इसी तरह अगर आपको यहाँ पर लेबल क्रिएट करना है या लेबल को डिलीट करना है तो आप यहाँ बैक पर क्लिक करके बाहर आएंगे। मोर सेटिंग में customer लेबल एंड टेक्स्ट का ऑप्शन मिल जाता है, तो हम सिंपली इस पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद अगर आपको किसी लेबल को डिलीट करना है तो आप सिंपली यहाँ लेबल पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर ये डिलीट का ऑप्शन मिल जाता है, डिलीट का आइकन मिल जाता है। आप जैसे ही इस आइकन पर क्लिक करेंगे तो जो आपका लेबल है ये डिलीट हो जाएगा। लेबल को मॉडिफाई करने के लिए आप यहाँ लेबल पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ से अपने लेबल को मॉडिफाई भी कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर मैंने न्यू दिल्ली कर दिया। इसके बाद हम यहाँ सेव पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर दिल्ली की जगह न्यू दिल्ली लिखकर आ जाएगा। अगर आपको किसी लेबल को डिलीट करना है तो आप सिंपली लेबल पर क्लिक करिए और यहाँ डिलीट का आइकन दिखाई दे रहा है, इस पर क्लिक कर देंगे तो लेबल जो है डिलीट हो जाएगा। अगर नया लेबल ऐड करना है तो आप इस प्लस के आइकन पर क्लिक करेंगे और यहाँ से आप अपना कोई दूसरा लेबल क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ से कलर चूज़ करिए, सेव पर क्लिक करिए तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये लेबल क्रिएट हो चुका है। दोस्तों, अगर आपके पास Customer की संख्या ज़्यादा है और आप अपने स्टाफ को अलग-अलग काम सौंपना चाहते हैं तो बिजनेस टैब में आपको मैनेज टीम का ऑप्शन मिल जाता है। आप जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको पहला ऑप्शन मिलेगा यूज़र डिटेल का। आप यहाँ से ये पता लगा सकते हैं कि हमने यहाँ पर अपने कौन-कौन से स्टाफ को असाइन किया है और उन्हें क्या-क्या परमिशन दी है। इसके बाद दूसरा ऑप्शन है परमिशन सेट का। तो आप जैसे यहाँ पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ परमिशन सेट में डिफ़ॉल्ट परमिशन देखने को मिल जाएगी। तो अगर आप अपने यूज़र को डिफ़ॉल्ट परमिशन देना चाहते हैं तो उसमें उसे क्या-क्या एक्सेस मिलेगा उसे देखने के लिए आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो भी डिफ़ॉल्ट परमिशन होंगी उन सभी को आप यहाँ से देख सकते हैं। जो भी ग्रीन आपको दिखाई दे रहा है मतलब ये है कि यूज़र को इन सभी ऑप्शन का एक्सेस मिलेगा। बाकी अगर आप ये चाहते हैं कि मेरे एक स्टाफ को कोई पर्टिकुलर परमिशन मिले तो इसके लिए आपको यहाँ पर परमिशन क्रिएट करनी पड़ेगी। अब जैसे कि मान लीजिए हमारा एक स्टाफ है राहुल नाम से, हम राहुल को ट्रांजैक्शन का परमिशन देना चाहते हैं, जैसे कि ट्रांजैक्शन को डिलीट करना, ट्रांजैक्शन ऐड करना, ट्रांजैक्शन को मॉडिफाई करना, रिकरिंग ट्रांजैक्शन करना। तो इस तरह की हम परमिशन देना चाहते हैं अपने स्टाफ को, तो यहाँ पर हमें पहले परमिशन क्रिएट करनी पड़ेगी। तो परमिशन क्रिएट करने के लिए आपको सिंपली यहाँ प्लस वाले आइकन पर क्लिक करना है।
इसके बाद आपको यहाँ पर एंटर परमिशन टाइप नेम मिल जाएगा। तो यहाँ पर हमें परमिशन का नाम देना है, तो हम यहाँ पर लिख देते हैं ट्रांजैक्शन। बाकी आप चाहें तो यहाँ पर कुछ भी लिख सकते हैं, जैसे कि ट्रांजैक्शन ओनली, या आप जो कुछ भी लिखना चाहें लिख सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर हमें परमिशन असाइन करनी है सिर्फ ट्रांजैक्शन के लिए। तो यहाँ पर जो पहला सेक्शन है ये Customer का है, तो यहाँ पर जितनी भी परमिशन है यहाँ पर आपको ग्रीन दिखाई दे रहा है, आपको सिंपली यहाँ ग्रीन टिक पर क्लिक करके यहाँ से परमिशन को रिमूव कर देना है। ओके, इसके बाद आप आगे आएंगे तो यहाँ पर आपको ये ट्रांजैक्शन की परमिशन देखने को मिल जाती है, जैसे कि ऐड एडिट ट्रांजैक्शन, तो ये इनेबल है। डिलीट ट्रांजैक्शन का ऑप्शन यहाँ पर इनेबल नहीं है, तो अगर आप इसे इनेबल करना चाहते हैं तो आप सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे तो ये ग्रीन आइकन आ जाएगा और यहाँ पर बाकी की भी जो परमिशन है हम उसे असाइन कर देते हैं। इसके बाद आप स्क्रॉल करके नीचे आएंगे तो यहाँ पर आप बिजनेस में आ गए, यहाँ से हम इन सभी परमिशन को रिमूव कर देते हैं। तो यहाँ पर ट्रांजैक्शन की जितनी भी परमिशन थी वो सभी हमने यहाँ पर असाइन कर दी है। इसके बाद हम यहाँ सेव पर क्लिक कर देंगे। तो इस तरह से आप यहाँ पर परमिशन टाइप क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद आप आएंगे यूज़र डिटेल में, यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हम यहाँ पर राहुल नाम के स्टाफ को ऐड करना चाहते हैं और उसे ट्रांजैक्शन की परमिशन देना चाहते हैं, तो हम यहाँ प्लस वाले आइकन पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर पहला ऑप्शन है फ़ोटोज़ का, तो हम यहाँ पर क्लिक करके अपने स्टाफ की फ़ोटो लगा सकते हैं। तो यहाँ पर मैं अपनी ही एक फ़ोटो लगा लेता हूँ। यहाँ पर आप चाहें तो इमेज को क्रॉप भी कर सकते हैं, इसमें आपको किसी भी तरह की दिक्कत नहीं आएगी। इसके बाद हम सिंपली यहाँ क्रॉप पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो भी आपका स्टाफ होगा उसकी यहाँ पर फ़ोटो आ जाएगी। इसके बाद यहाँ पर हमें अपने स्टाफ का पूरा नाम मेंशन कर देना है, तो हम यहाँ पर राहुल लिख देते हैं। इसके बाद यहाँ पर मोबाइल नंबर में राहुल का मोबाइल नंबर आ जाएगा, तो यहाँ पर मैं अपना ही मोबाइल नंबर मेंशन कर देता हूँ। इसके बाद यहाँ पर राहुल का ईमेल एड्रेस और यहाँ पर एड्रेस आ जाएगा, तो मैं यहाँ पर अपना ही ईमेल एड्रेस ले लेता हूँ। इसके बाद आप रोल में आएंगे तो यहाँ पर आपको दो ऑप्शन मिल जाते हैं, मैनेजर का, स्टाफ का। तो अगर आपका जो एम्प्लॉई है वो मैनेजर है तो आप मैनेजर पर क्लिक करेंगे, अगर वो एक नॉर्मल स्टाफ है तो आप यहाँ स्टाफ पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद परमिशन सेट में आएंगे तो आपको यहाँ पर डिफ़ॉल्ट लिखा हुआ मिल जाएगा, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो अभी आपने जो परमिशन टाइप क्रिएट किया होगा उसकी लिस्ट भी यहाँ पर आ जाएगी। तो हम सिंपली यहाँ ट्रांजैक्शन पर टिक लगा देंगे। तो अभी आप लोग देख सकते हैं परमिशन सेट में आपको ट्रांजैक्शन लिखा हुआ मिल जाएगा। हम यहाँ दोबारा क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर जो आई का बटन दिया गया है इस पर हम क्लिक करेंगे।
तो जैसा कि आप लोग देख सकते हैं, यहाँ पर जितनी भी परमिशन है वो सभी डिसेबल हैं। यहाँ पर हम यूज़र को सिर्फ ट्रांजैक्शन करने की परमिशन दे रहे हैं। इसके बाद हम यहाँ बैक पर क्लिक करके बाहर आ जाएंगे। इसके बाद हम यहाँ नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर एक यूज़र क्रिएट हो जाएगा। और यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं राहुल लिखा हुआ है, मोबाइल नंबर लिखा हुआ है और यहाँ पर स्टाफ और ऊपर ट्रांजैक्शन लिखा हुआ है। ट्रांजैक्शन मतलब ये है कि राहुल को सिर्फ ट्रांजैक्शन करने की परमिशन है। तो जैसे ही आप राहुल को ऐड करेंगे, राहुल के पास कुछ इस तरह का मैसेज आ जाएगा। तो कुछ इस तरह का मैसेज आपके स्टाफ को रिसीव होगा। यहाँ पर मेरा ही नाम आ रहा है क्योंकि यहाँ पर मैंने अपना ही मोबाइल नंबर मेंशन किया था। इस मैसेज में आपको एक लिंक दिखाई देगा। जैसे ही आपका स्टाफ इस लिंक पर क्लिक करेगा तो mee khata app ओपन हो जाएगी और आपका स्टाफ ट्रांजैक्शन करना शुरू कर सकता है। तो यहाँ पर हमने राहुल को सिर्फ ट्रांजैक्शन की परमिशन दी थी, इसलिए राहुल सिर्फ ट्रांजैक्शन कर सकता है, इसके अलावा कोई दूसरा काम नहीं कर सकता। इसके बाद दोस्तों मैं आपको ये बता देता हूँ कि किस तरह हम mee khata app को अपने pc या laptop में यूज़ कर सकते हैं और bulk में transaction कर सकते हैं। तो इस ऐप को अपने pc या laptop में access करने के लिए आपको अपना गूगल क्रोम ओपन करना है और आपको यहाँ पर टाइप करना है web dot mee khata dot com. इसके बाद आप यहाँ पर लॉगिन करके mee khata app को अपने डेस्कटॉप पर यूज़ कर सकते हैं। तो जैसे ही आप यहाँ पर लॉगिन होंगे आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपके सभी Customer के नाम, मोबाइल नंबर और इनका क्या बैलेंस है उसकी डिटेल आपको यहाँ से मिल जाती है। इसके बाद यहाँ पर टोटल Cash In कितना हुआ उसका अमाउंट आपको यहाँ पर मिल जाता है। टोटल Cash Out कितना हुआ उसका टोटल अमाउंट आपको यहाँ पर मिल जाता है। इसके बाद आपको इस साइड एक ऑप्शन मिलता है Add Customer का। तो अगर आप अपने Customer को वन बाय वन ऐड करना चाहते हैं तो आप सिंपली यहाँ Add Customer पर क्लिक करेंगे और अपने Customer की पूरी इंफॉर्मेशन फिल करने के बाद आप सिंपली Add Customer पर क्लिक करके यहाँ पर Customer को ऐड कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों अगर आप अपने Customer को bulk में ऐड करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है इंपोर्ट Customer का, आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको यहाँ पर एक सैंपल सीएसवी फाइल को download कर लेना है और अपना जो पूरा फॉर्मेट है उसे रेडी करना है। तो यहाँ पर आपको सिंपली क्लिक here पर क्लिक करना है सैंपल फाइल को download करने के लिए। तो यहाँ पर एक सीएसवी फाइल download हो जाएगी, जैसा कि आप यहाँ पर नीचे देख सकते हैं। हम इस फाइल को ओपन करेंगे, यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे तो ये जो सीएसवी फाइल है ये एक्सेल में ओपन हो जाएगी। तो दोस्तों ये है हमारी सैंपल फाइल। इस फाइल में जो कॉलम की विड्थ है वो कम है, तो हमें सभी कॉलम की विड्थ को ऑटो फिट करना है। तो इसके लिए हम यहाँ कोने पर क्लिक कर देंगे तो जो हमारी पूरी सीट है ये सिलेक्ट हो जाएगी। इसके बाद हम किन्हीं दो कॉलम के बीच में आएंगे, यहाँ पर डबल क्लिक कर देंगे तो कॉलम की विड्थ ऑटो फिट हो जाएगी।
इसके बाद हमें कुछ इस तरह का फॉर्मेट तैयार करना है। यहाँ पर हमारे सभी Customer का नाम आ जाएगा, यहाँ पर कॉलिंग कोड आ जाएगा, यहाँ पर मोबाइल नंबर, ईमेल एड्रेस, यहाँ पर कंट्री कोड आ जाएगा। तो यहाँ पर हमें सभी में I N लिख देना है। इसके बाद यहाँ पर आपके Customer का पूरा एड्रेस आ जाएगा। तो यहाँ पर मैं चार पांच एंट्री कर लेता हूँ और उसके बाद हम यहाँ Bulk में अपने Customer को Add करना सीखेंगे। तो यहाँ पर हमने ये तीन नई एंट्री की है और यहाँ पर जो दो एंट्री पहले की थी इसे हम delete कर लेते हैं और अपनी इस सीएसवी फाइल को सेव कर देते हैं। तो हम यहाँ पर दूसरे नाम से फाइल को सेव करना चाहते हैं तो हम अपने कीबोर्ड से F12 button press करेंगे। इसके बाद हम यहाँ डेस्कटॉप पर सेव करने वाले हैं, डेस्कटॉप पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हमें अपनी फ़ाइल का नाम देना है, जो भी नाम आप देना चाहते हैं वो दे सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर Customer बल्क अपलोड इसके आगे हम लिख देते हैं। इसके बाद हम सिंपली यहाँ सेव पर क्लिक कर देंगे तो जो हमारी सीएसवी फाइल है ये सेव हो जाएगी डेस्कटॉप पे। इसके बाद हम अपना गूगल क्रोम ओपन करेंगे और जो सीएसवी फाइल अभी हमने रेडी की थी उसे हमें यहाँ पर अपलोड करना है। तो आप चाहें तो यहाँ पर ड्रैग करके भी अपनी फ़ाइल को अपलोड कर सकते हैं, बाकी आप यहाँ पर क्लिक करके भी अपनी फ़ाइल को अपलोड कर सकते हैं। तो जो हमारी फ़ाइल थी डेस्कटॉप पर थी और जो हमारी फ़ाइल का नाम था Customer बल्क अपलोड था, तो हम इसे चूज़ करेंगे, ओपन पर क्लिक कर देंगे। तो यहाँ पर हमारे जितने भी Customer होंगे उन सभी की लिस्ट आ जाएगी और यहाँ पर जो भी हमने डिटेल फिल की होगी वो सारी डिटेल आ जाएगी। इसके बाद हम यहाँ सेव पर क्लिक कर देंगे, ओके पर क्लिक करेंगे तो अभी आप लोग देखना यहाँ पर तीन Customer और ऐड हो जाएंगे, रमन, रमेश, राजू नाम से। इसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर एक काम का ऑप्शन मिलता है एक्शंस का। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, सेटल अकाउंट्स का, delete अकाउंट्स का और बल्क transaction का। तो अगर आपको यहाँ पर Bulk में Accounts Settle करना है तो आप इस ऑप्शन का यूज़ करेंगे। अगर आपको Bulk में अकाउंट्स को delete करना है तो आप इस ऑप्शन का यूज़ करेंगे। अगर आपको यहाँ पर Bulk में transaction करनी है तो आप इस ऑप्शन का यूज़ करेंगे। तो सबसे पहले मैं आपको यहाँ पर सेटल अकाउंट्स का यूज़ करना बता देता हूँ। तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, लेकिन इससे पहले हमें उन सभी Customer को सिलेक्ट करना होगा जिनके अकाउंट्स को हम सेटल करना चाहते हैं। तो यहाँ पर मैं विवेक शर्म लिखा हुआ है, संदीप जैन लिखा हुआ है और यहाँ पर संदीप लिखा हुआ है। तो इन तीनों के अकाउंट्स को मैं सेटल करना चाहता हूँ। यहाँ पर आप लोग इनका बैलेंस देख सकते हैं कितना कितना बैलेंस है। इसके बाद हम ऊपर आएंगे, एक्शन में आएंगे और यहाँ पर जो पहला ऑप्शन है सेटल अकाउंट्स का, इस पर हम क्लिक करेंगे।
तो यहाँ पर हमने जितने भी Customer सिलेक्ट किए थे उनकी पूरी डिटेल यहाँ पर आ चुकी है। यहाँ पर कितना ड्यू बैलेंस था उसकी इन्फॉर्मेशन यहाँ पर आ चुकी है, सेटलमेंट अमाउंट कितना है वो सारा कुछ आ चुका है, बैलेंस क्या बचेगा जीरो, और यहाँ पर सेटलमेंट टाइप क्या था, क्रेडिट या डेबिट, तो आपको यहाँ पर ये दिखाई देता रहेगा। इसके बाद जैसे ही हम यहाँ पर सेटल पर क्लिक करेंगे तो संदीप, संदीप जैन और यहाँ पर विवेक शर्म का जो अकाउंट है ये नील हो जाएगा। तो हम यहाँ सेटल पर क्लिक करते हैं तो अभी आप लोग देखना जो अकाउंट है ये सेटल्ड हो चुका है। हम ओके गॉट it पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं संदीप जैन, संदीप और विवेक शर्म का जो बैलेंस है यहाँ पर जीरो जीरो आ चुका है। इसके बाद दोस्तों हम ये जान लेते हैं कि किस तरह हम यहाँ पर बल्क में अकाउंट्स को डिलीट कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको सबसे पहले उन सभी अकाउंट्स को सिलेक्ट करना होगा जिसे आप डिलीट करना चाहते हैं। तो यहाँ पर हमने ये चार अकाउंट सिलेक्ट कर लिए हैं। इसके बाद हम ऊपर आएंगे, एक्शन में आएंगे और यहाँ हम डिलीट अकाउंट्स पर क्लिक कर देंगे, यस पर क्लिक करेंगे। तो यहाँ पर हमने चार अकाउंट सिलेक्ट किए थे वो, तो वो चारों जो अकाउंट्स थे वो डिलीट हो चुके हैं। इसके बाद दोस्तों मैं आपको ये बता देता हूँ कि किस तरह आप यहाँ बल्क में transaction कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको जाना होगा एक्शन में, यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है बल्क transaction का, हम सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हमें यहाँ पर नेम में आना है और यहाँ पर अपने Customer का नाम टाइप करना है। बाकी आप चाहें तो यहाँ पर स्क्रॉल बार का यूज़ करके अपने Customer को सिलेक्ट कर सकते हैं। जैसे कि हमारा Customer है संदीप, तो हम यहाँ पर टाइप करेंगे संदीप। ओके, तो यहाँ पर संदीप नाम से आपने जितने भी अकाउंट्स क्रिएट किए होंगे उन सभी की लिस्ट आ जाएगी। यहाँ से आप करेक्ट नेम को चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद यहाँ पर आपको ट्रांजैक्शन अमाउंट मेंशन करना है। यहाँ पर ट्रांजैक्शन टाइप क्या है, Cash In हुआ है या कैश आउट हुआ है, तो आप यहाँ से ये ट्रांजैक्शन टाइप चूज़ कर सकते हैं। इसके बाद अगर रिमार्क्स लिखना चाहें तो रिमार्क्स लिख सकते हैं, बाकी आप चाहें तो इसे छोड़ भी सकते हैं। यहाँ पर ट्रांजैक्शन डेट आ जाएगी। अगर आप बैक डेट में एंट्री करना चाहते हैं तो आप सिंपली यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आप यहाँ से बैक डेट की एंट्री चूज़ कर सकते हैं। अगर आगे की डेट में एंट्री करनी है, जैसे कि अभी आज की तारीख है 9 सितंबर, अगर आप यहाँ पर चौबीस सितंबर की करना चाहते हैं तो आप यहाँ 24 सितंबर पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर ये डेट आ जाएगी। इसके बाद अगर आप यहाँ पर और भी संदीप नाम से एंट्री करना चाहते हैं तो आपको दोबारा यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर आप टाइप करेंगे संदीप, यहाँ पर संदीप नाम आ गया, इस पर क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर हम ट्रांजैक्शन अमाउंट मेंशन करेंगे, transaction type, cash in cash out आप यहाँ पर दे सकते हैं। इसके बाद दोस्तों मान लीजिए हम यहाँ पर किसी दूसरे Customer की एंट्री करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। इसके बाद हम यहाँ से अपने Customer का नाम चूज़ करेंगे, यहाँ पर ट्रांजैक्शन अमाउंट मेंशन करेंगे और यहाँ पर ट्रांजैक्शन टाइप क्या है, Cash In हुआ है या कैश आउट हुआ है उसे चूज़ करेंगे। यहाँ पर रिमार्क्स लिखना चाहें तो लिख सकते हैं।
इसके बाद आप यहाँ पर किसी दूसरे Customer की भी एंट्री कर सकते हैं। तो कुछ इस तरह से आप यहाँ Bulk में एंट्री कर सकते हैं। अगर आप किसी ट्रांजैक्शन को डिलीट करना चाहते हैं तो आप यहाँ सिंपली इस डिलीट के आइकन पर क्लिक करके ओके पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो एंट्री होगी वो डिलीट हो जाएगी। इसके बाद यहाँ पर हमने ये तीन एंट्री की हैं संदीप और अजय शर्मा की, तो हम यहाँ सिंपली सेव पर क्लिक करेंगे तो ये जो हमने तीन ट्रांजैक्शन की हैं ये तीनों ट्रांजैक्शन सेव हो जाएंगी। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं ये जो तीनों ट्रांजैक्शन थी ये सक्सेसफुली कंप्लीटेड हो चुकी हैं और यहाँ पर भी ये आपको मैसेज दिखाई दे रहा है। इसके बाद हम यहाँ पर क्लिक करके बाहर आ जाएंगे। इसके बाद दोस्तों अगर आप किसी एक Customer की एंट्री करना चाहते हैं तो आपको सिंपली Customer के नेम पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर जो Customer का पूरा अकाउंट्स है ये आपके सामने आ जाएगा। यहाँ पर हमने अजय शर्मा का अकाउंट ओपन किया है। अगर हमें अजय शर्मा का Accounts Settle करना है तो हम यहाँ सेटल अप पर क्लिक करके इस अकाउंट को सेटल कर सकते हैं। इसके बाद आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है ट्रांजैक्शन का, तो आप यहाँ से अजय शर्मा की जितनी भी एंट्रीज़ हैं उन्हें कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पर हम Cash In की एंट्री कर लेते हैं तो हम यहाँ पर अमाउंट मेंशन करेंगे 25,000। इसके बाद हम यहाँ Cash In पर क्लिक कर देंगे। इसके बाद हम यहाँ से ट्रांजैक्शन डेट को चेंज करना चाहें तो ट्रांजैक्शन डेट को चेंज कर सकते हैं। इसके बाद किसी तरह का रिमार्क्स लिखना है तो आप यहाँ पर रिमार्क्स लिख सकते हैं। इसके बाद अगर आपको यहाँ पर किसी भी तरह का रिसिप्ट या किसी तरह का नोट upload करना है तो आप सिंपली यहाँ upload पर क्लिक करके अपनी जो रिसिप्ट है उसे यहाँ पर upload कर सकते हैं। तो यहाँ पर मैं किसी एक पिक्चर को upload कर देता हूँ। तो यहाँ पर हमने एक इमेज सिलेक्ट कर ली है। इसके बाद हम यहाँ ओपन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर जो इमेज होगी वो कुछ ही सेकंड में upload हो जाएगी। इसके बाद हम यहाँ ऐड ट्रांजैक्शन पर क्लिक कर देंगे तो यहाँ पर जो भी हमने ट्रांजैक्शन की होगी वो सक्सेसफुली यहाँ पर सेव हो जाएगी। तो अभी हमने एंट्री की थी पच्चीस हज़ार की, तो यहाँ पर ये एंट्री आ चुकी है और टाइमिंग क्या था तीन सैंतालीस, तो यहाँ पर ये टाइमिंग भी आपको दिखाई देता रहेगा। इसके बाद दोस्तों हम यहाँ बैक पर क्लिक करके बाहर आ जाते हैं। इसके बाद अगर आपको अपने सभी अकाउंट्स की डिटेल को एक्सपोर्ट करना है तो आपको यहाँ पर एक ऑप्शन मिलता है एक्सपोर्ट का, हम यहाँ पर क्लिक करेंगे तो जितने भी अकाउंट्स होंगे ये सभी एक्सपोर्ट होके आ जाएंगे। यहाँ पर ये सीएसवी फाइल आ चुकी है तो हम इस पर डबल क्लिक करके इसे ओपन कर लेंगे। तो ये जो सीएसवी फाइल है ये माइक्रोसॉफ्ट एक्सेल में ओपन हो जाएगी। यहाँ पर जो कॉलम की विड्थ है हम इसे बढ़ा लेते हैं। तो यहाँ से आप अपने सभी Customer की लिस्ट देख सकते हैं, उनका फ़ोन नंबर, ईमेल एड्रेस और क्या बैलेंस ड्यू है, ये सारी जानकारी आपको यहाँ से मिल जाएगी। लास्ट पेमेंट डेट कितनी थी वो सारी इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पर मिलती रहेगी। बाकी जो भी डिटेल आपने फिलअप की होगी वो सारी डिटेल यहाँ पर आ जाएगी।
दोस्तों, mee khata app को इंस्टॉल करने के लिए इस वीडियो का डिस्क्रिप्शन चेक करें। बाकी आप गूगल प्ले स्टोर में जाके वहां से भी mee khata app को बड़ी आसानी से इंस्टॉल कर सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर ज़रूर करें। इसी तरह के यूज़फुल वीडियोस देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर देना, क्योंकि उसी से आपको हमारे लेटेस्ट वीडियो के नोटिफिकेशन मिलने वाले हैं। मिलते हैं अगली अपडेट में, तब तक के लिए धन्यवाद। Good night and bye bye.